हेलो एवरीवन, आप देख रहे हैं चैनल AMEEN INFO और आज हम आपसे बात करने वाले हैं दोस्तों बीए प्रोग्राम सेमेस्टर फाइव के सब्जेक्ट्स के बारे में। वीडियो ऑलरेडी हमारे चैनल पर पब्लिश थी regarding fifth semester syllabus and subjects, लेकिन जो बीए प्रोग्राम वाले बच्चे हैं उनको कन्फ्यूज़न हो रहा है फिफ्थ सेमेस्टर के सब्जेक्ट्स को समझने में, और स्पेशली ये जो Generic Elective सब्जेक्ट है इसमें कौन सा सब्जेक्ट आप लोग चूज़ कर सकते हो, क्या ये सभी ऑप्शन है इसमें से आप कोई एक चूज़ कर सकते हो या फिर कोई रिस्ट्रिक्शन है, वो सब चीज़ें हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। सबसे पहली चीज़, आप लोगों के पास ये जो Discipline Specific elective का यहाँ पर ऑप्शन दिख रहा है, इसमें से कोई दो सब्जेक्ट आप पढ़ोगे और वो जो दो सब्जेक्ट होंगे वो ऑलरेडी वही सब्जेक्ट आप पढ़ोगे जो थ्रू आउट योर ग्रेजुएशन आप एज अ कोर सब्जेक्ट पढ़ते आ रहे हो। लाइक आपने पॉलिटिकल साइंस और हिस्ट्री का कॉम्बिनेशन चूज़ किया हुआ है तो आप इन Discipline Specific elective में पॉलिटिकल साइंस और हिस्ट्री का ही कॉम्बिनेशन पढ़ोगे। लाइक यहाँ पर history issues in twentieth century world history one और पॉलिटिकल साइंस में political science administration and public policy concept and theories. Similarly अगर आपने Discipline Specific elective में इकोनॉमिक्स चूज़ किया हुआ है तो आप इकोनॉमिक्स का ही पेपर पढ़ोगे यहाँ पर, जिसका नाम है economics development and policy in India first. या फिर आपने डिसिप्लिन में एजुकेशन चूज़ किया हुआ है तो आप एजुकेशन इन प्लूरल सोसाइटी ही पढ़ोगे। तो जो शुरू के दो सब्जेक्ट्स हैं वो आपको बिल्कुल कट टू कट क्लियर होने चाहिए। जो आप दो सब्जेक्ट मेन आपके हैं बीए प्रोग्राम में, वही दो सब्जेक्ट आप Discipline Specific elective की कैटेगरी में से पढ़ोगे। दैट्स इट, ठीक है जी। अब हमारा आता है थर्ड सब्जेक्ट। थर्ड सब्जेक्ट जो हमारा है वो है Skills enhancement की कैटेगरी में से। Skills enhancement की कैटेगरी में से कोई भी एक सब्जेक्ट आप ले सकते हो, जिसमें आपका इकोनॉमिक्स है, रिसर्च मेथडोलॉजी, एजुकेशन है, making the work place inclusive, history है, पॉपुलर कल्चर, पॉलिटिकल साइंस है, योर लॉज योर राइट्स, संस्कृत है, बेसिक एलिमेंट्स ऑफ आयुर्वेदा। ठीक है, ये पांच सब्जेक्ट आपके पास स्किल में है, जिसमें से कोई एक आप चूज़ कर सकते हो बिना किसी चीज़ को सोचे हुए कि ये सब्जेक्ट मैंने पहले पढ़ लिया है या बाद में भी पढ़ना पड़ेगा, ऐसा कुछ नहीं होता। Skills enhancement में आपने प्रीवियस सेमेस्टर में कोई भी सब्जेक्ट पढ़ा हो उससे फ़र्क नहीं पड़ता। या फिर ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि अगर आप Skills enhancement में पाँचवें सेमेस्टर में सपोज करो एजुकेशन ले लेते हो तो छठे सेमेस्टर में भी एजुकेशन पढ़ना होगा, ऐसा नहीं होता है। ठीक है जी, तो आपके तीन सब्जेक्ट आई होप आपके क्लियर हो गए होंगे। चौथा और सबसे इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है Generic Elective। देखो यार, पहले आपको Generic Elective का मीनिंग समझना चाहिए। Generic Elective का मीनिंग ये होता है एक ऐसा सब्जेक्ट चूज़ करना जो आपके डिसिप्लिन से हटकर हो, जो डिफरेंट हो आपके डिसिप्लिन से। एक एग्जाम्पल मैं लेता हूँ, किसी स्टूडेंट के पास बीए प्रोग्राम में इकोनॉमिक्स प्लस हिस्ट्री का कॉम्बिनेशन है, तो वो Generic Elective में ये इकोनॉमिक्स नहीं चूज़ कर सकता है, प्रिंसिपल्स ऑफ माइक्रो इकोनॉमिक्स आप नहीं चूज़ कर सकते।
ठीक है, और आपके पास हिस्ट्री का भी डिसिप्लिन है तो आप ये जो हिस्ट्री है जेंडर इन मॉडर्न वर्ल्ड ये भी नहीं चूज़ कर सकते। सिमिलरली अगर किसी के पास बीए प्रोग्राम में हिस्ट्री प्लस पॉलिटिकल साइंस का कॉम्बिनेशन है तो Generic Elective में आप ना तो हिस्ट्री चूज़ कर सकते हो और ये पॉलिटिकल साइंस है अंडरस्टैंडिंग गांधी ये भी नहीं चूज़ कर सकते। सिमिलरली अगर आपके पास Discipline Specific elective में एजुकेशन है तो आप Generic Elective में एजुकेशन नहीं चूज़ कर सकते हो। ठीक है, हालाँकि है भी नहीं इसमें एजुकेशन का ऑप्शन। तो, तो कुल मिलाकर बात यह है, Generic Elective में आपको कौन सा पेपर चूज़ करना है, वो पेपर चूज़ करना है जो आप डिसिप्लिन की कैटेगरी में नहीं पढ़ रहे हो। अभी तो ऑब्वियस सी बात है पेपर्स अलग अलग है, लेकिन आपको ये देखना है कि मैं Generic Elective में अगर इकोनॉमिक्स चूज़ करना चाहती हूँ या चाहता हूँ तो मेरे पास Discipline Specific elective में इकोनॉमिक्स नहीं होना चाहिए। अगर मैं इंग्लिश चूज़ करना चाहती हूँ या चाहता हूँ तो मेरे पास Discipline Specific elective में इंग्लिश नहीं होना चाहिए। I hope आप लोग समझ रहे होंगे कि मैं यहाँ पे क्या चीज़ आप लोगों को समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। सिमिलरली अगर आप हिंदी चूज़ करना चाहते हो तो आप ये बात बिल्कुल श्योर रखो कि आपने Discipline Specific elective में हिंदी नहीं पढ़ा होना चाहिए। ठीक है, हिंदी नहीं होना चाहिए। सिमिलरली अगर आप हिस्ट्री लेना चाहते हो तो Discipline Specific elective में आपके पास हिस्ट्री नहीं होना चाहिए। और अगर आप पॉलिटिकल साइंस अंडरस्टैंडिंग गांधी लेना चाहते हो तो DSE की कैटेगरी में पॉलिटिकल साइंस सब्जेक्ट्स आपने नहीं पढ़ा होना चाहिए। और लास्टली संस्कृत लेना चाहते हो तो DSE की कैटेगरी में संस्कृत नहीं पढ़ा होना चाहिए। और कॉमर्स का एक सब्जेक्ट है मॉडर्न बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन, ये कोई भी चूज़ कर सकता है बिकॉज ऑब्वियसली बात है कॉमर्स सब्जेक्ट आपने अभी तक DSE की कैटेगरी में नहीं पढ़ा और ना ही पढ़ोगे DSE की कैटेगरी में। बट Generic Elective में कॉमर्स वाला जो सब्जेक्ट है कोई भी चूज़ कर सकता है। ठीक है, बस मेरी इस चीज़ का आप, मेरी इस बात का आप दिमाग में रखना कि जो भी सब्जेक्ट आप जेनरिक में चूज़ कर रहे हो वो सब्जेक्ट आप जेनरिक ये DSE की कैटेगरी में नहीं पढ़ना चाहिए। वो सब्जेक्ट से मेरा मतलब है वो डिसिप्लिन। ठीक है, अगर आप इंग्लिश चूज़ कर रहे हो तो इंग्लिश आपने नहीं पढ़ा होना चाहिए। अब आपको, अब मुझे लगता है कि आपको सारी चीज़ें समझ में आ गई हों कि किस तरह से इसका जो सारा स्ट्रक्चर है वो चलेगा। <coughs> हमारी बात यह है कि यार बीए प्रोग्राम का थर्ड सेमेस्टर का रिजल्ट अभी नहीं आया है, फोर्थ का भी नहीं आया है, ऑब्वियस सी बात है, और फिफ्थ सेमेस्टर के अभी एडमिशन भी स्टार्ट नहीं हुए हैं। तो आप लोग वेट करिए, इसके अलावा कोई और ऑप्शन आप लोगों के पास नहीं है। जब भी सारी चीज़ें होंगी तो I will definitely inform you, आपको थोड़ा इंतज़ार करना पड़ेगा। और इस वीडियो को अगर पसंद आए हो तो वीडियो को शेयर कर सकते हैं सभी बीए प्रोग्राम वाले बच्चों के साथ, और चैनल पर पहली बार है तो इसको सब्सक्राइब कर सकते हैं। अभी के लिए वीडियो में इतना ही, थैंक यू।